इस टाइम आप सभी काफ़ी परेशान होंगे, कॉलेजेस के बारे में सर्च कर रहे होंगे कि कौन सा कॉलेज PGDM के लिए बेस्ट है, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम में आपका उतना अच्छा नंबर या फिर उतना अच्छा परसेंटाइल नहीं आया होगा कि कोई आपको गवर्नमेंट कॉलेज अच्छा मिल जाए। तो इस वजह से आप प्राइवेट कॉलेज के बारे में सोच रहे होगे और काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होगे। किसी से भी बात कर रहे होगे तो कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा होगा इस टाइम पे। कोई किसी कॉलेज को अच्छा बता रहा होगा, कोई किसी कॉलेज को अच्छा बता रहा होगा। तो आज हम बात करेंगे पुणे के PGDM colleges के बारे में। इसमें जहाँ तक हो सकता था हमने सबसे बेस्ट कॉलेज आपके लिए टॉप 5 में रखा है और जो वहाँ के स्टूडेंट से फीडबैक मिला है एवरेज प्लेसमेंट का, उसके बारे में भी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला जो कॉलेज है वो है Symbiosis Institute of Business Management. अगर हम इसके इस्टेब्लिश्ड ईयर की बात करें तो ये कॉलेज 1978 में इस्टेब्लिश्ड हुआ था। एंड अगर हम इसके फीस की बात करें तो वो अराउंड आपको देखने को मिलती है 22,20,000 रुपये टोटल फीस। एंड अगर हम इसके एवरेज प्लेसमेंट की बात करें तो एवरेज प्लेसमेंट भी आपको लगभग इतना ही दिखने को मिलता है, 21 से लेके 22 लाख एवरेज प्लेसमेंट कॉलेज जो है क्लेम करता है। और जो वहाँ के स्टूडेंट से बात हुई थी उनसे भी लगभग यही डाटा निकल के आया है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि अगर किसी कॉलेज की फ़ीस, मान लीजिए किसी की कॉलेज की फ़ीस 15 लाख रुपये है, तो अगर एवरेज प्लेसमेंट देखना है कि उस कॉलेज का बेस्ट है या नहीं है, तो सबसे अच्छा तरीका होता है ये देखने का कि उस कॉलेज का जो एवरेज प्लेसमेंट जा रहा है वो 1 लाख ज़्यादा या फिर 1 लाख कम जा रहा हो। मतलब अगर उस कॉलेज की फीस 15 लाख है तो एवरेज प्लेसमेंट जो है वो 14 से लेकर 16 लाख के बीच में जाना चाहिए। तो ये माना जाता है कि वो कॉलेज का एवरेज प्लेसमेंट ठीक है। इस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो एंट्रेंस के थ्रू भी जा सकते हैं एंड मैनेजमेंट कोटे के थ्रू भी इसमें जा सकते हैं, जहां पे आपको GDPI के थ्रू एडमिशन मिल जाएगा। तो ये रहा सिम्बायोसिस कॉलेज के बारे में बेसिक डिटेल। अब हम देख लेते हैं दूसरा कॉलेज कौन सा है। दूसरे नंबर पे जो कॉलेज है वो है Indira School of Business Studies. इस कॉलेज के बारे में भी काफ़ी ज़्यादा इंक्वायरी मुझे आती है, ये कॉलेज कैसा है, यहाँ का प्लेसमेंट कैसा है। तो आज हम इस कॉलेज के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन देखेंगे। अगर हम इसके एस्टेब्लिश्ड ईयर की बात करें तो ये कॉलेज 2006 में बना था। एंड अगर हम इसकी फीस की बात करें तो वो अराउंड आपको 8 लाख देखने को मिलती है। अगर हम एवरेज प्लेसमेंट की बात करें कि कॉलेज क्या क्लेम करता है एवरेज प्लेसमेंट, तो 6 से लेकर 7 लाख तक एवरेज प्लेसमेंट कॉलेज क्लेम करता है। एंड इसमें भी आप GDPI के थ्रू एडमिशन ले सकते हो। इसको हम शॉर्ट फॉर्म में ISBS के नाम से भी जानते हैं। अब हम देख लेते हैं तीसरा कॉलेज कौन सा है जहां से आप PGDM कर सकते हो पुणे में। तीसरे नंबर पे जो कॉलेज है वो है DY Patil business school. अगर हम इसके एस्टेब्लिश्ड ईयर की बात करें तो ये कॉलेज 2014 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था। अगर हम इसकी फीस की बात करें तो वो आपको देखने को मिलती है 7,95,000।
अराउंड 8 लाख के करीब इसमें फ़ीस देखने को मिलेगी। एंड अगर हम इसके एवरेज प्लेसमेंट की बात करें तो एवरेज प्लेसमेंट इसका 7 से लेके 8 लाख तक इसका एवरेज प्लेसमेंट निकल जाता है। अगर इस कॉलेज में भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस कॉलेज में भी आप GDPI के थ्रू एडमिशन ले सकते हैं। चौथा जो कॉलेज है वो है लेक्सिकन माइल कॉलेज। ये कॉलेज 2009 में इस्टेब्लिश्ड हुआ था। एंड अगर हम इसकी फ़ीस की बात करें तो वो अराउंड आपको 10 लाख देखने को मिलती है। एंड अगर हम इसके एवरेज प्लेसमेंट की बात करें तो एवरेज प्लेसमेंट जो वहाँ के स्टूडेंट ने मुझे बताया है, क्योंकि मेरे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर वहाँ पे अभी पढ़ाई कर रहे हैं, तो उन्होंने बताया है कि 9 से लेकर 10 लाख तक एवरेज प्लेसमेंट लग जाता है। लेकिन उसमें भी ये शर्त है कि आपको बढ़िया से पढ़ना पड़ेगा। एजुकेशन क्वालिटी जो कॉलेज की है वो काफ़ी अच्छी है, बस आपको मेहनत से पढ़ाई करना है और एक अच्छा सा पैकेज लेके अपनी लाइफ को सिक्योर बनाना है। तो ये है चौथा कॉलेज। अब हम देख लेते हैं लास्ट एंड पांचवा कॉलेज कौन सा है जहां पे आप एडमिशन ले सकते हो। पांचवा जो कॉलेज है वो है Pune institute of business management. अगर हम इसके एस्टेब्लिश्ड ईयर की बात करें तो ये कॉलेज 2007 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था। एंड अगर हम इसकी फ़ीस की बात करें तो वो अराउंड आपको देखने को मिलती है 8,75,000। एंड अगर हम इसके एवरेज प्लेसमेंट की बात करें तो 7 से 8 लाख तक इसका एवरेज प्लेसमेंट देखने को मिलता है। एंड इसमें भी आप GDPI के थ्रू एडमिशन ले सकते हो। तो ये रहे पुणे के top 5 PGDM college. उम्मीद है कि आपको सारे कॉलेज की बेस, अगर फिर भी आपको कोई भी चीज़ पूछनी हो, कोई भी चीज़ जाननी हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ के स्टूडेंट से भी बात करनी होगी, फीडबैक लेना होगा तो भी आप हमें कॉल कर सकते हैं और उनसे फीडबैक ले सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।